नमस्कार दोस्तों बहुत सारे लोग अपने मोध्यबिन के ऑपरेशन के बाद आँख में चिपचिपाहट की कंप्लेट करते हैं वो बोलते हैं कि जब हम सुबह सो के उठते हैं तो हम ऐसा लगता है कि हमारी दोनों पलके जो हैं वो आपस में चिपग गई हैं और इसकी वज़े से वो बहुत ज़्यादा परिशान हो जाते हैं उन्हें लगता है कि आँख में कुछ है वो बार-बार उसको निकालने की कोशिश भी करते हैं लेकिन फिर भी उनको इस चीज़ से फायदा नहीं होता तो आईए आज इस वीडियो में मैं डॉक्टर परलवी मिश्रा मोत्यबिंद की ओपरेशन के बाद आँख में चिपचिपाहट क्यों आती है इसके बारे मैं आपको जानकारी दोगी इस वीडियो में हम सबसे पहले बात करेंगे कि ये चिपचिपाहट आती क्यों है और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि इस चिपचिपाहट के लिए मरीज को क्या करना चाहिए पूरी जानकारी के लिए मेरे इस वीडियो को एंट तक जरूर देखिएगा और अगर आप मेरे शैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे शैनल को सब्सक्राइब करिएगा और उसके बगल में जो बैल आइकन है उसको भी हिट कर दीजेगा ताकि भविश में आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें तो चलिए बिना समय गवाई शुरू करते हैं आज का ये वीडियो मोतियब इनके ऑपरेशन के बाद ये जो आँख में चिप-चिपाहट आती है इसके दो मुख्य कारण होते है पहला तो ऑपरेशन और दूसरा ऑपरेशन के बाद चलने वाली दवाई है जब भी मोतियब इनका ऑपरेशन होता है आँख में हलकी सी सूजन आती है और इस सूजन की वज़े से जो हमारे आसू बनते है या यह जो हमारी टियर फिल्म है वो डिस्टर्ब होती है अगर मैं आपको साधारन भाषा में समझाओं तो मोतियब इनकी ऑपरेशन के बाद जो आपके आसू बनते है वो कम बनते है अगर आप ऐसे मान के चलिए कि कोई एक जगे है अगर आप उसको रोज पानी से धोते रहते हैं तो तो वो साफ रहती है लेकिन अगर उसकी पानी से धुलाई बंद हो जाती है या कम हो जाती है तो फिर उस जगे में गंदीगी एकटी होने लगती है यही काम हमारी आँख में आसूं का होता है जो आसू नॉर्मल ही हमारी आँख में बनते हैं वो हमारी आँख में जो थोड़ी बहुत भी गंदगी आती है वातावरन की जब हम बाहर निकलते हैं तो जो धूल बगेर आती है तो उसको हमारी आँख से साफ करते रहते हैं लेकिन मोतियबिन के ऑप्रेशन के बाद क्योंकि ये आसू कम बनते हैं तो इसकी वज़े से जो गंदगी होती है वो हमारी आँख में इखटी होती रहती है जब भी हम कहीं बाहर जाते हैं तो भी ठोड़ी बहुत धूल पगरा जो हमारी आँख में जाती है वो भी हमारी आँख में जादा जमाह होती है डूसरा बड़ा कारण होता है ऑप्रेशन के बाद चलने वाली दवाईया हर operation के बाद मिभिन के कुछ eye drops होती है जो मरीज को 2 हफते तक या कुछ eye drops एक महीने तक डालनी होती है अब ये eye drops भी कुछ eye drops तब र القल पानी जैसी होती है लेकिन कुछ eye drops जो काफी गाण ही होती है वह बाट थिक होती है और क्योंकि वheaded होती है मेरे चैनल को सबस्क्राइब करेंगा और इस वीडियो को बाकी लोग के साथ में शेयर करिएगा अब बात करते हैं कि ये जो आँख में हमारी जो चिपचिपापन हो रहा है इससे निजात कैसे पाएगा सबसे पहले जो सबसे जरूरी बात है वो ये है कि आँख की सफाई रखते अधिकतर लोग जब मोत्यव इनका उपरेशन करवाते हैं तो उसके बाद उन्हें लगता है हमें आँख को छूना ही नहीं है चाहे कुछ हो जाए वो आँख में हाथ नहीं लगाते हैं ना वो खुद सफाई करते हैं यह बहुत ही गलत चीज होती है कोई भी गंदी चीज, गंदा हाथ, गंदा कपड़ा अपने आँख में मत लगाईए लेकिन आँख की सफाई बहुत ज़ादा ज़रूरी है अब आँख की सफाई आप दो तरीके से कर सकते हैं या तो वाजकल अवेलेविल आई वाइप साते हैं जो कि आप उपरेशन के बाद उससे आँख को पोँच सकते हैं या फिर अगर मैं घरेलो तरीका बताऊं तो एक बरतन में साफ पानी लीजे उसमें रूई डालिए और उसको अच्छे से उबालिए उबालने के बाद आप उस रूई को निचोड कर उससे अपनी आँख को ऐसे पोँच के साफ कर सकते हैं ये बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही सुरक्षित तरीका होता है उसके अलावा अगर चिपचपाहट जादा हो रही है तो लुब्रिकेंट आइड्रॉप्स का इस्तमाल करिए लुब्रिकेंट आइड्रॉप्स ओवर दे काउंटर अविलेबिल होती हैं जैसे कि रिफ्रेश टियर्स या फिर रिफ्रेश लिकुजे उसके अलावा एक बहुत जरूरी बात कि आई शील्ट या उप्रेशन के बाद जो प्रोटेक्टिव आई ग्लासेज हैं उनका इस्तमाल करिए लोंको लगता है कि उप्रेशन हो गया काम खतम हो गया नहीं जब ऑप्रेशन हो जाता है अच्छा हो जाता है तो डॉक्टर का काम खतम होता है लेकिन उसके बाद से आपका काम शुरू हो जाता है आपको धूल से धूएं से गंदगी से बचाना ये मरीज के जम्मेदारी होती है इसलिए आप जब भी बाहर निकलें तो काला चश्मा बहन कर निकलें या फिर आई शीर लगा कर निकलें और कोशिश करें कि रात में अट लीस्ट हफते भर तक आई शीर लगा कर सोई उसके अलावा अगर आप बहुत जादा मोबाईल और स्क्रीन देखते हैं तो उसका जो समय है वो थोड़ा सा कम करिए अगर आप लंबे समय तक एक एक एसी वाले कमरे में रहते हैं तो उसमें यूमिडी फायर का इस्तमाल करिए क्योंकि एसी या एयर कंडिशन कमरा भी पातावरत में बहुत जादा ड्राइनेस करता है उसके अलावा एक बहुत इंपोर्टेंट डाइट्री मॉडिफिकेशन वो ये है कि आप अपने खाने में खुब सारा पानी पीजिए हरी जबजियां फल ऐसे फल जिन में कि खुब सारा पानी हो जैसे आज कल की सीजन में तर्बूज वगरा आ रहे हैं संत्रे बहुत अच्छे आ रहे हैं और उसके अलावा आप ओमेगा थ्री पैटी एसेट्स का इस्तमाल करिए कि एक गोली आप रोज ले सकते हैं तो अगर आप मोतियपिन के आपरेशन के बाद आप अपने आँख में चिपचिपापन महसूस कर रहे हैं तो मेरे द्वारा बताएगा इन तरीकों कर इस्तमाल करके देखिए और मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताईएगा कि आप के लिए इन में से कौन सा तरीका कार करता है आप की बिमारी के संबंद में किसी भी जानकारी के लिए आप मुझे नीचे दिए हुए नमबर पर WhatsApp कर सकते हैं. मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी आँखों का ध्यान रखिए, जैहिंद!